दोस्तों, एक यूज़र ने पूछा है कि हमें पोस्ट का URL Edit करना हो तो कैसे करें, हमें नया URL डालना है या फिर हिंदी में हमें उसे इंग्लिश में टाइप करना है, तो पोस्ट का URL आप कैसे एडिट कर सकते हैं WordPress के अंदर। जब हम WordPress के अंदर पोस्ट का URL Edit करेंगे या चेंज करेंगे तो पोस्ट पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से क्लास तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं BASIC COMPUTER HINDI। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर हमारी काफ़ी पोस्टें लिखी हुई हैं, हमें यहाँ पर एक पोस्ट है उसका URL change करना है, तो हम यहाँ पर चेंज करने के लिए एडिट पर क्लिक करेंगे। एडिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरह से इंटरफेस आएगा। तो जब भी आपको URL देखना है, एडिट करना है, तो हमेशा टाइटल बार के नीचे URL रहता है। यहाँ पर URL को परमालिंक भी बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी साइट का URL ये है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो न्यू पेज खुलकर आ जाएगा साइट का, ठीक है। तो ये है URL इस पोस्ट का। एंड यहाँ पर दोस्तों अगर आपको एडिट करना है या चेंज करना है तो एडिट पे आप क्लिक करेंगे। एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर काफ़ी URL है, तो आप इसको कंट्रोल ए करके एंड यहाँ पर या फिर बैक स्पेस से हटा सकते हैं। आप चाहते हैं नया, आपने यहाँ पर आ, हिंदी हिंदी का आपने यहाँ पे हिंदी वर्ड में URL लिख दिया है, तो आप इसे इंग्लिश करना है तो आप रिमूव करके फिर से नया URL जनरेट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर लिखना चाहता हूँ ऑर्गेनिक ट्रैफिक क्या है और कैसे लाएं, एंड यहाँ पर मैं ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद ये नया URL हो चुका, ठीक है। लेकिन अभी ये हुआ नहीं है, इसमें थोड़ा हमें यहाँ अपडेट करना होगा। अब सिंपल सा मैं एक चीज़ और बता दूं, जैसे ही एडिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ डेड डैश आ जाएगा। दोस्तों जब भी आप लिखते समय स्पेस देंगे वर्ड कंप्लीट होने के बाद, तो URL ऑटोमेटिकली डैश का निशान या कह सकते हैं टाइप कर लेता है। तो दोस्तों URL डेड डैश खुद से लगा लेता है हर स्पेस के बीच में, ठीक है। एंड दोस्तों ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आप अपडेट करेंगे। अपडेट करने के बाद आपका पोस्ट का URL change हो जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आप URL change करेंगे तो आपकी इस पोस्ट का URL यहाँ पर रिमूव हो जाएगा, ठीक। अब दोस्तों इसका आ, क्या इफेक्ट पड़ेगा साइट पर URL change करने से? दोस्तों आपकी ये पोस्ट या कह सकते हैं ये आ, इस URL पर ये आर्टिकल रैंक कर रहा है, तो दोस्तों आपको प्रॉब्लम हो सकती है, 404 का एरर भी आएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ये आ, इस URL पर आर्टिकल रैंक हो रहा है, ऑर्गेनिक ट्रैफिक क्या है जब गूगल देगा, और आ, ये इस URL पर अगर पोस्ट नहीं मिलती तो साइट आपको 404 एरर बताएगा। तो इससे क्या होगा, आपकी साइट पर नेगेटिव इफेक्ट जाएगा गूगल के तौर पर देखा जाए, है ना, क्योंकि आपकी साइट पर कंटेंट नहीं है और विजिटर आ रहे हैं तो गूगल को लगेगा कि ये पेज डिलीट है, तो ऑटोमेटिकली जो भी ये आर्टिकल है उसको गूगल रैंक से हटा देगा कुछ समय के लिए, जब तक उसे इस पोस्ट का नया URL नहीं मिलता, है ना। तो ये लॉसेस है URL change करने के, क्योंकि हमने हिंदी में किए थे तो हम इसे इंग्लिश में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पर 404 एरर आएगा, क्योंकि पेजेस ही नहीं है हमारे पास उस URL का जो रैंक कर रहा है, क्योंकि हमने उसे डिलीट कर दिया, अपने पोस्ट का URL change कर दिया। अगर दोस्तों ये प्रॉब्लम आए तो दोस्तों आप यहाँ पर रीडायरेक्ट लगा सकते हैं, इसका सॉल्यूशन ये है। तो रीडायरेक्ट के लिए आपको करना क्या है, सिंपल सा यहाँ पर आप जाएंगे प्लगइन्स के अंदर, तो यहाँ पर एक प्लगइन है रीडायरेक्ट रीडायरेक्शन, ये प्लगइन है, 2 मिलियन इसके डाउनलोडर हैं। दोस्तों इस प्लगइन को आपको डाउनलोड इंस्टॉल कर लेना है और आप अपना पुराने वाला URL और आप नया वाला URL को रीडायरेक्ट कर सकते हैं पुराने वाले URL पर, जिससे क्या होगा जब भी गूगल पर रिजल्ट आएंगे, जैसे कि यहाँ पर मैं लिखता हूँ कंप्यूटर क्या है, एंड यहाँ पर मैं पुराने वाले URL पर क्लिक करूँगा तो ये नए वाले URL पर रिडायरेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, क्योंकि हमने यहाँ पर रिडायरेक्शन दे दिया है, है ना। तो ये प्लगइन आप यूज़ कर सकते हैं रिडायरेक्शन के लिए। दोस्तों जब आप पोस्ट का URL change करें तो रिडायरेक्शन ज़रूर दें, रिडायरेक्शन अगर नहीं देते तो दोस्तों आपका जो भी ट्रैफिक आ रहा है ऑर्गेनिक वो सब फेल हो जाएगा, और आप कहीं पर आपने लिंक डाले हैं और वहाँ से ट्रैफिक आ रहा है वो भी बेकार हो जाएगा, क्योंकि 404 एरर आया, क्योंकि उस URL पर आपकी पोस्ट डिलीट हो चुकी है, आपने उस पोस्ट का URL change कर लिया। ठीक है, URL address होता है, अगर आप एड्रेस चेंज कर देंगे तो आपके घर के पते पर कौन व्यक्ति पहुंच पाएगा, ठीक है। तो आपने पता ही चेंज कर दिया, तो बस यही आपको प्रॉब्लम है। बस आपको अगर इस प्रॉब्लम से बचना है तो अपने पते को रिडायरेक्शन देना होगा अपने नए वाले पते पर। तो कुछ बेसिक जानकारी थी URL edit करने से रिलेटेड। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की और हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Friend, thanks and bye bye.